अब आपके अपके अपके लिए और इंडिया इस्टूट ऑफ मेडिकल साइंस किसमें आपकी वकैंसी निकलिया है देखिए ओफिसली वेबसाइट है एमस की यहां से आप अप्लाई कर सकते हो नियु रिजिस्टेशन यदि आपने रिजिस्टेशन कर लिया है तो आप यहां से आपन कर सकते हैं अपनी आईडी कंडियेट आइडें पासवर्ड फॉर लोगिन क्लिक है देखिए नोटिफिकेशन देखते हैं पहले कि देखिए ओल इंडिया इंस्टिटुट ऑफ मेडिकल साइंस डली रिकॉर्मेंट नोटिस आपका एक दोजार उन्नीस है देखिए किस पोस्ट की वेकेंसी निकली आपकी नर्सिंग ऑफिसर आपकी ग्रुप भी अठार से तीस साल इस आपकी पांसो तीन टोटल वेकेंस आपकी स्लेक्स प्रोसेस और और स्लेक्शन आपका रिटर्न एक्जाम ओनली एक क्वालिफिकेसिन की बात करें तो B.SE Nurse Nursing या B.SE Nursing from an Indian nursing council, state nursing council से या फिर आप B.S.C, Post Certificate Post Basic B.S.E Nursing from an Indian nursing council या state nursing council से या फिर Registered as Nurse या Med adjectives with state या Indian nursing council से या फिर ये फर्ष था आपका या सेगिन इन दोनों में से एक देखे इसके बाद देखे second diploma in journal nursing midwife from an Indian nursing council या state nursing council से registered as nurse या midwife in state या Indian nursing council या आपके पास two year experience in minimum पचास बेड़िट होस्पिटल आपके पास experience होना चाहिए the number of post mansions is tentative and made change basic based on the institute change भी हो सकती है आपकी लेकिए आपका ओनलाइन अप्लाइए कर सकते हैं आप एक अगस्त से एक इस अगस्त के बीच में आप अप्लाइए कर सकते हो ओनलाइन दीखें फीस की बात करें अप्लीकेशन फीस दर्नल ओबीसी के लिए 1500 और फीस है हसी हस्टी और इडबलो एस के लिए 1200 persons with disability के लिए कोई फीस नहीं है आपका एक्जाम कब होगा? ओनलाइन एग्जाम होगा आपका 15 सेक्टमबर को आपका ओनलाइन एक्जाम होगा और डेट अव रिजल्ट आपका 24 सेक्टमबर को आ जाएगा देखें एक्जाम डेट भी दे दी है नो ने तो देखे यही information थी जो आपसे सेह करने थी तो आप जल्दे से apply कर दीजिये यह information थी जो आप सेसेख करने थी यदि आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हैर वीडियो को नोटिफिक्स आपके पास पॉस्ट के थेंक यू समझ